आपने जरूर गौर फरमाया होगा कि भारत में सबसे जादा खाये जाने वाले पारले जी बिस्किट की नन्नी गुडिया और इसी तरह पूरे देश में कपड़े धोने के लिए यूज किया गया निर्मा वाशिंग पाउडर के पैकेट पर सफेद फ्रॉंक पहनी एक बड़ किया क्यूं इन्हें पारले जी और निर्मा पाउडर का ब्रैंड बनाया गया और पिछले काफी लंबे समय से दिखाई देने वाली ये दो लड़किया आज किस हालत में हैं आज ये कैसी दिखती हैं आपको इसी सवाल का जवाब हम देने वाले हैं इस वीडियो के जरिये तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक पर उससे पहले वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें सबसे पहले बात करते हैं पारले जी पर छपी हुई क्यूट लड़की के वारे में पर उससे पहले जानते हैं पारले जी बिस्किट का इतिहास जो की 82 साल पुराना है इसकी शुरुवात मुंबई के विले पारले इलाके में एक बंद पड़ी पुरानी फैक्टरी से हुआ था ये साल 1929 की बात है जब एक व्यापारी मोहनलाल दयाल ने इस फैक्टरी को खरीदा था जहां पर इन्होंने कनफेक्शनरी बनाने का काम शुरू किया और धीरे धीरे पारले जी कमपनी ने कमाई के मामले में रफतार पकड़ी और साल 1949 के आसपास में पारले जी के व्यापारी पर एक खूबसूरत बच्ची की तस्वीर को छापा गया जिसे लेकर लोगों ने खूब चर्चा की है इस तस्वीर को लेकर हमेशा ही एक महिला का नाम आया है और वो है नागपुर की नीरू देश पांडे का पर कुछ साल पहले जब मीडिया में इस तरह की खबरें फैली तो मजबूरन पारले जी के प्रोड़क्ट मैनेजर को सामने आना पड़ा उन्होंने साफ तोर पर कह दिया था कि पैकेट पर दिखने वाली बच्ची की तस्वीर का वास्ता किसी से नहीं है ये एक imaginary image है जिसे मगनलाल दाहिया नाम खे एक चित्रकार ने 60 के दशक में बनाया था अब जहां तक रही नीरू देश पांडे की बात तो उन्हें इन सुर्कियों के चलते काफी प्रसिद्धी मिले वर्तमान में नीरू देश पांडे लगभग 65 साल की है और इस वक्त नागपुर में रह रही है ऐसा कहा जाता है कि जब नीरू की उम्र 3-4 साल थी तब इनके पिता ने इनकी एक ऐसी ही फोटो खीची थी हलाकि इनके पिता प्रोफेशनल फोटोगरफर नहीं थे लेकिन उनकी खीजी ये तस्वीर काफी अच्छी आई थी इस बीच एक दिन किसी ऐसे शक्स की नजर इस तस्वीर पर पड़ी जिनका संबंध पारले जी वालों से था फिर क्या ये तस्वीर बिस्किट के पैकेट पर छप गई अब बात करते हैं टीवी पर एक समय पर सबसे जादा चलने वाले निर्मा वाशिंग पाउडर के बारे में बता दें कि साल 1979 में गुजरात के करसन भाई ने निर्मा वाशिंग पाउडर की शुरुवात की थी बताया जाता है कि करसन भाई ने निर्मा नाम के वाशिंग पाउडर का कारोबार तब शुरू किया था जब इस धंदे में उतरने के बारे में कोई सोच भी नहीं रहा था इन्होंने एक जमाने में घर घर जाकर अपना वाशिंग पाउडर बेचा था हलकि इन्होंने आखिरकार क्यों निर्मा वाशिंग पाउडर पर इस लड़की को छापा है ये कहानी दिल्चस्प होने के साथ साथ दुख भरी भी है दरसल करसन भाई की एक छोटी बेटी थी जिससे ये बेहत प्यार करते थे वैसे तो इनकी लड़की का नाम निर्मा था लेकिन प्यार से ये अपनी बिटिया को निर्मा कह कर बुलाते थे हर एक पिता की तरह करसन भाई भी अपनी बेटी को आँखों से ओजल नहीं होने देते थे लेकिन किसमत पर किसका बस चलता है एक दिन कहीं जाने के दौरान निरुपमा का एकसिडेंट हो गया और उसकी मौत हो गई इस घटना से करसन भाई इस कदर तूट गए कि इन्हें सम्हालना मुश्किल हो गया था ये हमेशा से इसी बात की ख्वाहिश करते रहते थे कि इनकी बेटी निर्मा बड़ी होकर खूब नाम कमाए लेकिन निर्मा की अचानक डेथ हो जाने से इनका ये ख्वाब पूरा नहीं हो सका पर ये इस बात को ठान चुके थे कि निर्मा को वो अमर कर देंगे फिर इन्होंने निर्मा वोशिंग पाउडर की शुरुवात की और पैकेट पर अपनी बेटी निर्मा की तस्वीर लगानी शुरू कर दी और आज भले ही इनकी बेटी निर्मा इस दुनिया में ना हो आप अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की तमाम वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें